कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का अभिनंदन और बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल देविंद्र क्लासेस में चर्चा करेंगे सम्मेधान के टॉप 50 क्वेशन की तो अंतर तक वीडियो में मेरे साथ बने रहे हूं वीडियो को सेयर करें सबसे पहल करने में आपका कुछ जा नहीं रहा है ठीक है तो लाइक करिए क्लास को और पढ़िए मेरे साथ इत्मिनान से तो पहला क्वेशन देखते हैं समय नागवाते हुए स्वर्ण सिंग समिती अगर साफ नहीं देखता है तो कॉलिटी बढ़ा लिया करो नेट खर्च करो 5G चला तर मैं सामिल किया गशे लिए लिए मॉले करतब्य ओं डालिक करतब्यन सामले सब शक्रा हुथ भी बरतमाने में कितनी संख्या ग्यार है और कौन से देश से लिए गए गए मौले करतब रूस से रूस के समयदान से लिए गए सबसे बड़ा देश है रूस और रूस का पुर्व सोवियत संग पूर्व सोवियत संग का वेगटन हो गया 1991 में 1991 बेगटन होने के बाद 15 देश नए बने उनमें से एक युक्रेणी भी बना जो इस समय लड़ाई चल लए दोनों देशों में युक्रेणी की राजदानी और रूस की राजदानी कमेंट बॉक्स में फटाबुट से बताईए ठीक है यह पॉइंट नोट कर लेना रास्टी विकास परिषद की स्थापना 6 अगस्त 1952 को हुई है ना देखो क्या नाम है इसका रास्टी विकास क्या काम करती है विकास करने एक परिषद परिषद मींस काउंसिल काउंसिल इंग्लिस में बोलते है रास्टी विकास परिषद है 6 अगस्त नी सुभावन को स्थापना हुई ठीक है अगला पॉंट है केंद्र एवं राज्यों के मद्द बित का बटवारा काय का बित मतलव यानि की पैसे का बटवारा गेंद्र और राज्यों के मद्द बित का बटवारा कौन करता है वित्तायू करता है और बित्तायू का प्रावदान कौन से आर्टीकल में आर्टीकल 280 में वित्तायू का प्रावदान वाई साब अनुच्छे 280 में है ये नोट कर लेना छाप लेना ठीक है अगला देखिए आपातकाल की गोष्णा की स्विकृति के बाद, जैसे मान की चलो आपातकाल की गोष्णा हो गई भारत में, रास्टी आपातकाल की बात कर रहा हूँ मैं, रास्टी आपातकाल कौन से आर्टिकल के तेयत लगा जाता है, तो आर्टिकल 352 में, 352 का इस्तिमाल भारत के कर लेना, एक महिने के भीतर, ये सुविकृती कहां से मिलनी चाहीए, कहां ले जाना चाहीए, संसद में, है न, जैसे रास्टिया पत काल, आज लग गया, तो आज के 30 दिन के भीतर, 30 दिन का समय होता है, संसद में रगना चाहिए, संकल्प, तब संसद इसे पारित करती है तो 6 महीने के लिए जा आगे बढ़ता है तो एक महीने के टाइम है तीन सो बामन में रास्टी आपातकाल लगाया जाता है और रास्टी आपातकल अभी तक भारत में तीन बार लगा है सबसे पहले 1962 में लगा था बारत और चीन के युद्ध किसमें दूसर बार रास्टी आपातकाल की कंडिसंस हुई हैं हमारे अभी तक अनुच्छे 369 के तहत एक आर्टिकल है 369 के तहत अनुच्छे 20 और 21 को निलम्मित नहीं किया जा सकता है आपातकाल के समय देखो अनुच्छे 369 के तहत अनुच्छे 20 और 21 को निलम्मित नहीं किया जा सकता ह ब्रेकेट में लिख लेना आपातकाल के समय निलम्मिद नहीं किया जा सकता है ठीक है अगला है रास्टपती सासन रास्टपती सासन किसकी सिफारिस के बाद लगाते हैं और रास्टपती सासन कौन से आर्टिकल के तहत लगाते हैं अनुच्छे 356 के तहत रास्टपती सासन ल राजपाल लिपकेद देता है तव राष्टपती लगाते हैं, राज में लगाया जाता है राष्टपती सासन कानून विबस्ता खराब होने पर, अनुछेद 19, आर्टिकल 19 है न, क्या है इसमें स्वतंतरिता का अधिकार, आर्टिकल 19 में क्या है स्वतंतरिता का अधिकार, आ पुछ समय के लिए निलम्मेत हो जाता है तो आर्टिकल 19 स्वत्य खतम हो जाता है है ना स्वतंत्रता है क्या हो जाती है जो आर्टिकल 19 में 6 परकार की स्वतंत्रता है तब तक आपातकाल रहेगा वो तब तक निलम्मेत हो जाती है है ना तो स्वत्य खतम होने वाला आर्टिक में है ना और जो सम्मर्ती सूची है वो कां से लिए हमने औस्टेलिया के सम्मेदान से यह लिख लेना मैंने अलग से लिख दिया याद कराने के लिए आस्टेलिया के सम्मेदान से सम्मर्थी सूची को अपनाया है हमने है ना आस्टेलिया के सम्मेदान ते और संगात्मक सासन कनाडा से लिया है है ना सात्मी अनसूची मोस्ट इंपोर्टेंट है जो के सक्तियों के वटवारे के बारे में बताती है अब देखो वाई, संग का मतलब 12 सरकार, इसमें 12 सरकार अपने एसाप से निरने लेती है, वह सारी कानून बनाती है, राज में, राज सरकार काम करती है, समर्थी में दोनों मिल के काम करती है, तो ये भी विवस्ता है सात्मिय अनसूची में, अगला देखे बिदान लग वेदान कॉन से आर्टिकल में 169 में बिदानपरिशद का गठन भी है और बिदान परसद की समापती भी है 169 के तहत है ना अब कितने राज्यों में देखो यूपी में भी है विदान परसाद बिलकुल है साब अमारे उत्तर प्रदेश में ब्यार में भी है साब करनाटक में भी है मारास्ट में भी है आंदर प्रदेश में और जम्मु कस्मीर चोके कस्मीर और केंद्र सासित राज्य है तो वैसे इन छह राज् राजजपाल जो होते हैं वो विधान परिशद में कितने लोगों को मनोनित करते हैं एक वट्टे छे सारस्यों को मनोनित करते हैं जो राजजपाल को अधिकार होता है जो विधान परिशद दूसरा सदन होता है या इस्थाई सदन बोलते हैं इसको यह बंग नहीं किया जा सक सकता है इसको समाप्त किया जा सकता है संसद के द्वारा और संसद ही इसकी नरमाड के लिए अनुमति देती है है ना article melted में इसका प्रावधान होता है कि जब चुनाव होते हैं तो evolved ज्रह लोगों को राजपाल मनोनित कड़ेथे हैं राचपाल को यह संभैदाने कि जो उम्र होती है वो कितनी 30 साल होनी चाहिए ब्यदान परस्द का और कारिकल के साल का 6 साल का रहता है ब्यदान परस्द के सरस्यों का मतलब जो उनकी डूटी शुरू होगी अगर चुनाप जी चाते हैं तो 6 साल तक रहेंगे उसके अंदर वो है न सम्मेदान का सरच्छक क सम्मेदान के व्याख्या कौन गड़ता है या सम्मेदान का सरच्छक कौन है तो सुप्रिम कोट होता है न के अटेकर कौन होता है हमारा सुप्रिम कोट उच्चतम यायाले अगला है एक कानून था SCST कानून कौन सा कानून है यह SCST अनसूचित जाती और अनसूचित जन जा स्टी का मतलब जन जाती और स्टी का मतलब जाती यह कानून 30 जनवरी 1990 को भारत में लागू किया गया था अगला पॉंट है रास्टी हरित न्याधी करण हरित का मतलब यहां वनों से पेड़ पौदों की सुरच्छा से सम्वंदत यह बनाया गया था एक विवाग रास्टी हरित न्याधी करण की स्थापना 2010 में हुई थी और इसका मुख्याले का आए हैड ओप इस दिल्ली में है 2010 म केंद्री यह बिधान परिशत का अध्यच केसे चुना गया बिठल वाई पटेल को पहले बारतिय बेक्टी थे जो बिधान परिशत के अध्यच्छे चुनए गई 1925 में बिठल वाई पटेल, कौनसी पार्टी के तैत, सुराज पार्टी के तैत, सुराज पार्टी के स्थाफना 1923 में हुई थी, इलावाद में, जिसके स्थाफना करने बाले, मोतिलाल नहरू और चितरंजन दास, दोनों ने मिलके एक पार्टी बनाई, उसके बाद 28 मार्च 19 dtzn, यह डेट लखे लए न, इसमें, डेट भी लखे दिए, मैंने कई वार बच्चे डेटों की जिक्र करते हैं, 28 मार्च 19engesज़ को मता अधिकार कानून लागू हुआ था बारत में, कौन सा कानून लागू हुआ था? मता अधिकार कानून, 28 मार्च 19новаसी को, अब ये कौनचा कानून है ये वही कानून है जैसमें उम्र 21 से गटा करके 18 वर्ष कर दी गई थी मता अधिकार कानून ठीक है नोट कर लेना अगला पॉइंट है धन विद्यक का निरने कौन करता है लोकसवा का अध्यच धन विद्यक का निरने लोकसवा का अध्यच करता है नोट की अनुमती चाहिए संसद की संसद की अनुमती चाहिए और आर्टिकल 114 के तहत संसद में क्या पारित किया जाता है बिनियोग विदियक पारित किया जाता है आर्टिकल 114 के तहत ठीक है यह नोट कर लेना अगला पॉंट लिया हमने संयुक्त बैठक का प्रावदान आर्टि सबसे पहले संधा सOOD Mend cups 1961 में दहेज ли वाले कानून के लिए बुलाई गई थी है ना फिर उसके बाद बंढ़ाई गई थी 1978 कोटा के लिए बुलाई गई थी फिर उच之के बाद 2002 में बुलाई गई थी लगोताby本 लेख समिति की अदेजरया वन्यटा करता है Q संसद के दो सब्त्रं के मद्ध कितने महीने का अंतर होना चाहिए 6 महीने का जैसे एक बैठक से दूसरी बैठक के बीच का जो समय होना चाहिए वो 6 महीने कम से कम बीच में समय होना चाहिए गैप होना चाहिए कितने का 6 महीने का गैप होना चाहिए बीच में है न अगला है राज्य सवा को भंग नहीं किया जा सकता है यह पूर्ट याद रखना कई वार पूछा जा सकता है कई वार पूछा जा चुका है प्रशना आता है कि राज्य सवा को इनमें से कौन से सदन को भंग नहीं किया जा सकता या भंग किया जा सकता है तो options के according देख लिए ना राज्य सवाई एक स्थाई सदन है पर्मानेंट सदन है इसको समाप्त नहीं किया जा सकता है इसके 5 साल बाद कोई चुनाब नहीं होते हैं इसमें से हर दो साल बाद एक त्याई सदस रेटार होते हैं हर दूसरे साल में एक तेहाई, एक वटे तीन सदस रेटार होते हैं और इतनी नहीं सदस आ जाते हैं तो एक cycling एक चक्र चलता है राज्य सवागी सदस्यों का 6 साल का कारिकाल होता है कितनी साल का? 6 साल का और राज्य सवा का चुनाव लड़ने के लिए 30 साल उम्र होनी चाहिए इस्थाई सदने से कभी भंग नहीं किया जा सकता है यह नोट कर लेना राज्य सवा में अधिक्तम सदस्य संख्या 250 होती है राज्य सवा के सांसदों की और बरतमान में 245 है नाम के इसका राज्य सवा यानि कि राज्यों की सवा जो लोग आते हैं वो राज्यों से चुन करके आते हैं अप्रत्यक्ष रूप से राज्य सवा के सांसद और बारे सदस्यों को राष्टपती इसमें मनुनित करते हैं अला, समाज, सायत, खेल, अलग-अलग छेत्रों से, 12 लोगों को राष्टपती मनुनित करते हैं, राज्य सवा का प्रावदान आर्टिकल 80 में है, राज्य सवा की स्थापना 1952 में हुई थी, यह भी नोट कर लेना है न, कब हुई थी 1952 में, इस समय राज्य सवा की जो सवापती हैं, वो जगदीप धनकड़ जी है, जो भारत का उपराष्टपती होता है, वही राज्य सवा का सवापती होता है, यह चेर्मेन बोल चकते हैं, आर्टिकल 64 में, आनुछेद 64 में यह विवस्ता है, और आर्टिकल 63 में बारत के उपराष्टपती का पद होता है, यह नोट कर ले ना सभी जो मैंने बोले क्मेंटरी करी आपके लिए लोकसवा अध्य अपने बोट का प्रयोग जैसे जैसे बोटेंग और यह किसी कानुन पर लोकसवा में कि से जैसे बुति होती है तो माने के चलो दौन तरब से था वोटेंग ओई तो 50 50 दल गए तो सबस्क्राइब कोई दबाव नहीं लोगसफास इस अने की पांटी की तरफ डाल सकता है लेकन ऐसा देखने को कम मिलता यहां बोटसिंपल सी बात है जिसमें सौचने बिचारने की बात ने तो पार्टिकल सौ का इस्तमाल करते हैं अपने मत के लिए से कास्टिंग बोट बोलते हैं सम्मेदान में आप पड़ोगे तो क्या नाम दे रखा है कास्टिंग बोट ठीक है लोगसवा में आंद्रप्रदेश और वस्चे मंगाले इन दोनों राज्यों की बात करें तो दोनों र सदस और 42 बंगाल से चुने जाते हैं लोगसवा की सीट है अगला आये आर्टिकल 85 के दो के तहत जी dużo अनुच्षिद लिखना अनुच्यद 85 के दो के तहत लोगसवा को भंग किया जा सकता है लगसवा को समय से पहले वंग किया जा सकता है समय से से पहले मतलब 5 साल पूर्व होने से पहले लोगसवा का कारकाल के साल का होता है 5 साल का तो 5 साल पूरे होने से पहले लोगसवा को भंग किया जा सकता है केंद्री मंत्री मंदल की सिफारिस के बाद ठीक है थी आर्टिकल 85 केता है तो भंग किया जा सकता है लोगसवा को किया ज उपस्तित सदस्यों का होना चाहिए, लोगसभा और राजसभा में घणपूर्थी के लिए, यानि कि जो उपस्तित लोग है, उनका जतने जैसे लोगसभा के कितने लोग होते हैं, 545 राजसभा में 245, और 245 उनका जो इस समय उपस्तित है, उनका एक वट्टे दस कम से कम बैठक में होना ही चाहिए अगर एक वट्टे दस सदस नहीं उपलब दोंगे तो बैठकों का आयुजन नहीं किया जा सकता है ये वेवस्ता है बाई साथ समयदान में तो एक वट्टे दस गड़ पूर्ती का मतलब बैठक होने के लिए गड़ पूर्ती पूर्ती होने के लिए पूर्ती करने के लिए यतने सदस होने चाहिए सीटों की संख्या 1971 की जनगणा के आदार पर चल लएए हमारे यह लोगसभा में जो के कब तक रहेगी 2026 तक रहेगी सेम आपसे पूछा जाए कि कौनसी जनगणा के आदार पर लोगसभा के सीटों को निरदारित तो 1971 की जनगणा के आदार पर लोगसभा में सीटों की विवस्ता है जो के 2026 तक यही विवस्ता रहेगी ठीक है महानियवादी आ जाए आर्टिकल छेतर में महानियवादी कौन से अनुच्छेतर में निक्त होते हैं 76 में कैग की निक्ति कौन से आर्टिकल में होती है आर्टिकल 148 में नियंत्रक महालेखा परिच्छक आर्टिकल 148 में महानियवादी अनुच्छेतर में और चुनाव आयक तो आर्टिकल 324 में है इन तीनों की नियुक्ति कौन करता है बारत का रास्ट पती नियुक्त करता है महानियाबादी की नियुक्ति कौन करेगा नियंतरक माले का परिछक की नियुक्ति चुनाव आयक्त की नियुक्ति तो कौन करता है बारत का रास्ट पती न्युक्ति करता है नोट कर लेना सामोहिक मंत्री परिशद आर्टिकल पिचेत्र के तहट कौन से आर्टिकल पिचेत्र के तीन के तहट यहां पर तीन हो रहे हैं सामोहिक मंत्री परिशद पिचेत्र के तीन के तहट लोगसवा के प्रते उत्तरदाई होती है किसके प्रती? लोगसवा के प्रते उत्तरदाई होती है नोट कर लेना पूरी मंत्री पड़सद कांप है? लोगसवा में उपराश्टपती को पद से कौन अटा सकता है? राज्यसवा अटा सकती है अगर प्रिशन आ जाए के भाई उपराष्ट पती को कौन अटाएगा कौन अटा सकता है उपराष्ट पती को तो केवल राज्यसवा ही अटा सकती है उपराष्ट पती को केवल केवल राज्यसवा संकल्प पारित करेगी और दो त्याई से पारित करके उसे ज़स दिन से पार तो जाएगा तो ऑप रास्ट पती को स्तीफा देना पड़ेगा क्योंकि उप रास्ट पती राज्य सभा की ही अध्यच्छता करता है उसका लोक्सभा से कोई लेना देना नहीं होता है भाई साब ठीक है भाईया बारत के चौथे नंबर के रास्ट पती ले लिए हैं हमने यूनियन आंदोलन से ये सम्मंदित रहे थे चौते राष्टपती भीवी गरी यदि राष्टपती और उपराष्टपती का पद खाली हो तो ऐसी इस्तिती में राष्टपती का काम कौन करेगा यदि राष्टपती भी पद पर ना हो माली जे इस्तीफा दे दिया हो मुरती हो गई हो और उपर राष्टपती का पद भी खाली हो ऐसी इस्तिती में राष्टपती का काम कौन करेगा तो ऐसी इस्तिती में राष्टपती का काम मुख्य नियादिस करेगा सुप्रेम कोट के मुख्य नियादिस यानि सव्मिदान अगर राष्टपती स्थीफा दें म्रती हो जाए तो नइ राष्टपती को चुनाव कितने दिनों के अन्दर होना चाहिए घर उपराश्टपती का चुनाव कितने दिनों के शे महीने के अंदर हार कोई शांसाध की सीट खाली हो जारता है कितने महीने के अंदर चे महीने सम्मिधान में छे महीने रड़ लेना दुवारा जो दूसरा चुनाव होता है एक बार अगर कोईत छोड़ readers मृत्ति हो जाए इस्तिफदे दे तो 6 महीने के बीतर बीतर चुनाब होना जरूरी है क्लास कैसी लगी अबस्च बताना और याद कर लेना और भी वह सारे पॉंट पढ़ लेना ये मैंने एक क्लास पढ़ाई है 15-16 दिनों में अगर 15 भी क्लास पढ़ाएंगे तो बहुत क्लास आपको करा देंगे हम लेकिन हमारी कोशिस रहेगी लिम्टेड सीमित संसा दोनों में जितना हम पढ़ा पाएंगे उतना पढ़ाएंगे क्लें कोशिस करेंगे आपके साथ कि आपका जो परिच्छा है आने वाली वो वह बहतर से बहतर हो और हम जितने भी कोूसंटस पढ़ा रहे हैं वो सभी कोूसंटस आने चाहिए आपके पेपर में और आएंगे ही आप चिंता ना करें रिवीजन करते नहें, रिपीट करते नहें बार बार, चीजों को पढ़ते रहें, जैसे करेंट अफेड्स पढ़िए लगाता है, पिछले 6 महीने, 8 महीने तक का पता होना चाहिए आपको, उत्तर प्रदेश से स्पेशल, अच्छे से रट लो, अच्छे से रट के डाल दो, पूरव पश्यम, उत्तर दच्छन, सभी सीमाओं को, सभी जिलों को, जिलों से लगनी वाली सीमाओं को, उनके उत्तपादों को, प्रसद चीजों को, पच्छी बयारों को, वन जीव अभ्यारणों को, मेलों को, तिवहारों को, सब पढ़ा रखा है आपको, कंपिड़र ज झाल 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 झाल